जमुकश्मीर और आसपास के पहाडी इलाकों में एक बार फिर बर्फ पारी और दापमान गिरने का दौर शुरू हो गया है मौसम विभाग ने आने वाले दिनों में जमुकश्मीर, हिमाचल और उतराखन के कई हिसों में भारी बर्फ पारी और बारिश की चितावनी जारी की है मौसम विभाग के अनुसार पहाडी इलाकों में बारिश और बर्फपारी का एक नया दौर शुरू होने वाला है और यह 26 जनवरी तक चलेगा विभाग के अलर्ट के मुताबिक 24 से 26 जनवरी के बीच जम्मू और कश्मीर में कई जगों पर भारी बारिश और बर्फपारी की संभाव न चताए गई है इसके चलते मौसम विभाग ने प्रशासन को पूरी तरहा से मुस्तैद रहनी की सलहा दी है और लोगों को इन इलाकों से दूर रहने को कहा है हाला कि पहाडी इलाकों में तापमान में गिरावट देखने को मिल रही है श्रीनगर में न्यूंतम तापमान शून्य से 4.1 दिगरी नीचे तो पहल गाम में शून्य से 7.1 दिगरी नीचे रहा वही गुल मर्क में तापमान शून्य से 8.6 दिगरी नीचे दर्श किया गया पहाड़ों पर भारी बर्वपारी की वजह से मैदानी इलागों में भी बारिश की संभावना जताई जा रही है राजदानी दिल्ली में भी 26 जन्वरी के आसपास बारिश होने की आशंका जताई जा रही है पहाडी इलाकों के साथ-साथ मैदानी इलाकों में भी अकले 6-7 दिनों में तापमान गिरने की समभावना जताई जा रही है इसके साथ ये गर्तंत्र दिवस के मौके पर दिल्ली में बारिश की भी चेतावनी जारी कर दी गई है देखते रहे डी बिलाइव